हेलो नमस्कार आप सब लोग आएक बार फिर स्वागत थे आपके यूट्यूब चैनल लेट्स लर्न इंगलिस में आज के इस वीडियो में हम लोग जो दगंगा पार्ट सेकेंड का अध्यान करेंगे पार्ट फर्स पर हम लोग पढ़े थे पनिजवाल नेरू गंगा नदी के बारे में बताएं और भारतवासियों के बारे में बताएं थे को भारतवासियों के इतना ज्यादा प्रेम है वह इतना लिड़ी हो गया है कि उनके पास कोई भी चीज ऐसी नहीं बची है जिसको गर तो उसका एक भियंस चुक जाए और आगे ये भी बताएं कि जो भारत की नदी गंगा है उनसे उनका बहुत प्रेम रहा है और वो चाहते हैं कि जब उनके जो अस्थियां है उनका एक मुठी बर गंगा नदीम बहा दिया जाए लहाबाद में हम लोग ये भी देख चुके त कि जो गंगा नदी है उनसे भारती लोग यादगारे जुड़ी हैं वो भारत की बहुत प्रिय रही हैं बहुत सी परवाड़ी कता है जुड़ी है भारत की वहां से तो पाट सेकेंड में हम लोग देखते हैं कि क्या आगे कहना चाह रहा है आई आगे देखते हैं कि smiling and dancing में मुश कुराती हुए और डांसिग में नाचते हुए in the morning sunlight मैं शुब सुरे के प्रकास में पीटी नेरूaktu गंगा नदी के भिज़ेशता बताते हुए काते हैं कि smiling and dancing में मुश कुराती हुए और डांसिग में नाचते हुए in the morning sunlight मने सुबह सुरे के प्रकास में गंगान अदी भाई दिखती कैसी हैं तो सुबह सुरे के प्रकास में वो मुश्कुराती और नाचती हुई देखती हैं and dark and gloomy dark means अंदकार मैं और gloomy मने रहस्य से भरी हुई dark means अंदकार मैं और gloomy means रहस्य से भरी हुई and full up mystery माने पूर रूप से रहस्य माई as the evening shadows फाल माने जैसे इस साम की जो छाया ढलती है न उस समय गंगान अदी dark माने अंदकार मैं gloomy माने रहस्य माई and full up mystery माने पूरा रहस्य से भरी हुई दिखती हैं कौन गंगान अदी इन नैरो माने पतली slow माने धीमी बहने वाली and graceful माने आकरसा के stream माने धारा के रूप में देखती हैं winter माने सर्दी की मौसम में जाड़े की मौसम में सीत की मौसम गंगान अदी की अलग-अलग भी सिस्ताएं बताएं हैं और यह इतना ज्यादा important है आपके लिए क्योंकि बोर्ड के एक्जाम में सबसे पहले पूछता की गंगान अदी किस मौसम में कैसी दिखती हैं तो इस जो रिस्पंसिबिल्टी टू रिडिट केरफूली जैसे ही साड़ फाल इविनिंग साड़ फाल मिंस साम की जो चाया डलती है तो गंगा नदी माने अंधकार मैं गलूमी माने रहस्य मई में फूल आप में फूर रहस्य से भरी दीखती हैं नैरो मने पतली इस स्लो मने द्हीमी बाने वाली घृस फूल अकर्सक इस ट्री कि जो और फिर साल करमकर दिखता हैं और सीथ के मौसम में ब्राड बोसंड मैं चौन्डे सीने वाली आल्मोस्ट आज दसी मने लगभक समूंद्र के समान and with something of the siege power to destroy और something माने कुछ कुछ siege power माने समुंदर जैसी सकती के समान to destroy माने नश्ट करने वाली अब हम लोग कह सकते हैं कि बर्चात के मौसम में यह एक विसालकाय गरशती हुई चीज के समान लगबख समुंदर जैसी चोड़े सीने वाली और उसी के जैसी बिनासक सकती रखने वाली दिखती हैं कौन गंगा नदी दगंगा माने गंगा has been to me मेरे लिए हो चुकी है या बन चुकी है a symbol माने एक प्रतीक and the memory of the past of India माने भारत के बीते विस समयों की एक याद बन चुकी है गंगा नदी running into present वो एक समय बरतमान में बाहर आई है and flowing on और बाती रहेंगी and the great ocean of future माने भविस के महान महा सागर में भी बाती रहेंगी पुरे भविस में बाती रहेंगी विसाल का सागर में प्रविस कर जाएंगी कह रहे हैं पीटी ने रू कि the गंगा has been to me the गंगा माने गंगा has been माने बन चुकी है to me माने मेरे लिए symbol माने एक प्रतीग and the memory of the past of India भारत के बीते समय की एक आदगार बन चुकी है running into present जो कि बरतमान में बाहर रहेंगी and flowing on और बाती ही रहेंगी और बाते हुए and the great ocean of future इस भाविष्च के महान सागर में चली जाएंगे बाती रहेंगे यहां तक clear हो जुगा तो बहुत अच्छी बात है आईए आगे भी देख लेते हैं पीटी नहरू कहें last में फेद बोलें कि and दो माने और यद्देफ की I have discarded माने मैंने छोड़ दिया है क्या छोड़ दिया है मच माने अधिकतर आप past tradition माने पुरानी परंपराओं and custom माने दी रिवाजो को पीटी नहरू एक बात और clear किये हैं कहें और यद्देफ की मैंने काफी बहुत ज़्यादा मात्रा में this card माने छोड़ दिया है क्या छोड़ दिया है तो प्राचीन परंपराओं को और custom माने दी रिवाजो को and I am X yes और मैं उच्छुक हूँ that means की India should read herself भारत खुद छोड़ दे aphal cycles maі hanno उन सभी बीडियों को that bind माने जो बांधती है unconstraint माने बारत को बांधती और नियंतित करती है सब बीडियों को तोड़े भारत और उन बीडियों को भी ड़िवाइड माने बाँटि और people माने उनके लोगों को and suppress bash number of them सब्समाने दवाद आलती है वाश नंबर आफ देम माने उनमें से अधिकतर अधिक संख्य लोगों के उपर और प्रिबेंट माने रोकती है तो फ्रीड अबलाप्मेंट माने स्वतंतर विकास को अफ दो बॉड़ी माने सरीर के अन्देश प्रीट माने आतमा के अर आतमा और अंदर विकास को रोकती हैं उनको भी छोड़ दे यहां तक भी क्लियर हो चुका होगा करें हैं कि दो माने देब की आई सिक आल दिस मैं सब कुछ चाहता तो हूं मैं सब कुछ चाहता हूं लेकिन एट माने फिर भी I do not wish माने मैं नहीं चाहता to cut myself मैंने अपने आपको को पूरी तरह से cut नहीं करना चाहता नहीं छुडाना चाहता पूरी तरह से कह रहे हैं कि I am proud of that great and irritants मैं गर्भ करता हूं that great and irritants मैं उस महान विरासत पर that has been जो हमारी रही है and is ours मैं और हमारी है and I am conscious that मैं बिल्कुल इच्छु कहूं या कह सकते हैं कि मुझे ग्यात है कि I too मैंने मैं भी like Allah फस माने हम लोगों की तरह हम लोगों की तरह मैं भी I am माने हूं a link माने एक कड़ी in the unbroken chain माने बिना टूटी हुई जंजीर का इस बिना टूटी हुई जंजीर का मैं भी एक कड़ी हुँ which goes back to the dawn of history which goes back माने जो वापस जाती है to the dawn of history माने तिहास के प्रारंब में वो जो कड़ी जो जंजीर है जो भारत की इकड़म अती थितिहास के प्रारंब से जुड़ी हुई और वहीं से चलती आ रही है उस कड़ी का मैं भी हमी लोगों की तरह क्या हूं एक पार्ट माने एक हिस्सा हूं अधा चैन मानों उस जंगेर को I would not break मैं नहीं तोड़ूंगा मैं उस जंगेर को नहीं तोड़ूंगा फार्मिस क्योंकि I treasure it माने मैं ने उसको प्राप्त किया उसको इकठा किया है एट सिक इंस्पीरेशन माने आ प्राप्त करता हूं और प्रेर्डा प्रामिट माने इससे और उसी से हमें तो परेनड़ा प्राप्त करता हूं एंड विटनेस आप डिजायर आप माइन आज माई लास्ट हो मैं जैसा कि मेरी अंतिम सरद्धानजली आप इंडियाच कल्चर निटेंस जो कि मुझे भारत के इस बिरासत के रूप में जो मेरी अंतिम सरद्धानजली मुझे मिलेगी या मिली है तो आप मेकिंग इस रिक्वेस्ट तो मैं प्रार्थना करना चाहता हूँ जो कि मेरी राखो का एक मुठी वा राख भी थ्रोन माने फेक दिया जाए इंट द गंगा माने गंगा में अट अलहाबाद में अलहाबाद के गंगा में फेक दिया जाए और वो जो बिसाल सागर में चला जाएगा जो कि भारत के समुद्री तर्ट समुद्री छोरो को धोता है तो यहां तक अगर समझ में आ गया तो एक लास्ट पैसेज जो बचा है इसको भी देख लेते हैं पीटी नहीं लास्ट में कहते हैं कि मेजर पोर्चन आप माइसस मेरे राखो का अधिकांस भाग सुड़ भी हाववर भी दिपोश्ड अफदरवाज दूसरे तरीके से डिस्पोज माने खतम कर दिया जाए बिखेर दिया जाए कैसे तो बोले कि I want माने मैं चाहता हूँ दीज माने इसे to be carried high up into the air to be carried माने धोकर ले जाए जाए से ओवर दे फिल्ड समाने उन खेतों में वेर माने जहां दे पिजेंट साफ इंडिया माने भारतिय किसान ट्वैल मेंस पर इस्रम करते हैं कि मैं चाहूंगा कि I want this to be carried high up into the air कि इसको ढोकर के कहां ले जाए जाए आसमान में और प्लेन वान एक हवाई जहाज में and scattered from that height और उस उचाही से बिल्कुल फैला दिया जाए ओवर दे फिल्ड समाने उन खेतों में वेर में जहां तर पिजेंट साफ इंडिया ट्वैल भारतिय किसान भारत की किसान ट्वैल में पर इस्रम करते हैं आप इंडिया में भारत की अदिया भारत की अभिन अंग बन जाह एं I have written this will and testament I have written मैंने लिखा है क्या लिखा है तो this will मैंने वशियत and testament मैंने सपथ पत्र इच्छा पत्र in New Delhi मैंने नई दिल्ली में on the 21st day of June 21st June in the year 1954 21 June 1954 मैंने 1954 को मैंने वशियत और अपना एच्छा पत्र लिखा है तो यहां पर यह चप्टर पूरी तरह समाप्त होता है आसा मैं करता हूँ कि आप लोग दोनों पार्ट देख चुके होंगे आपको यह पार्ट समझ में भी आया होगा और पार्ट फरस्ट अगर नहीं देखे हैं इसके डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक है आप लोग जाकर पहले पार्ट फरस्ट देखें उसके बाद पार्ट सेकेंड देखें और जो भी कन्फिजन्स हो इसको आप कमेंट बाक्स में जरूर बताएं इस वीडियो को अंते तक देखने के लिए और हमेशा की तरह इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए हमारा उस्चा बढ़ाने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद ठेर सारा नमस्कार थैंक्यू सो मच